नमस्कार, मैं हूं राकेश कुमार सिंह, India News डिजिटल में आपका स्वागत है। जी हां, हम बात करेंगे आज उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अयोध्या के दौरे पर हैं और ख़ास बात यह है कि अयोध्या से उनका खास लगाव रहा है। क्या है इस दौरे के मायने, साथ ही साथ जिस तरह से अयोध्या में भव्य ram mandir जो जनवरी तक बन जाएगा और इसको लेकर लगातार वहाँ पर दिन रात कार्य चल रहा है, निर्माण कार्य। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो हैं आज अयोध्या के दौरे पर हैं और कई कार्यक्रमों में शिरकत कर रहे हैं। सबसे पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ram mandir आंदोलन के नायक रहे रामचंद्र दास परमहंस की समाधि पर पहुंचकर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि मुख्यमंत्री योगी ने रामलला के दरबार में हाजिरी लगाई और फिर ram mandir निर्माण की प्रगति देखी। इस मौके पर उनके साथ श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय मौजूद रहे। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि 11 बजे उनका हेलीकॉप्टर रामकथा पार्क हेलीपैड पर उतरता है और उसके बाद उन्होंने ram mandir आंदोलन के नायक रहे रामचंद्र दास परमहंस की समाधि पर पहुंचकर उनको श्रद्धांजलि दी और यहीं से राम जन्मभूमि परिसर के लिए उनका काफिला रवाना होता है। CM Yogi का दिगंबर अखाड़ा से गहरा रिश्ता रहा है। गोरक्षपीठ की तीन पीढ़ियों का यहाँ से लगाव रहा है। सीएम के गुरु अवैद्यनाथ और परमहंस की काफ़ी घनिष्ठता थी। सीएम भी अपनी पीढ़ी की परंपरा का जो है आगे बढ़ा रहे हैं और दिगंबर अखाड़ा ram mandir आंदोलन का प्रधान केंद्र रहा है। ram mandir आंदोलन की पहली बैठक जो है इसी अखाड़े में हुई थी और उसमें ram mandir निर्माण के लिए एक समिति का गठन किया गया जिसके अध्यक्ष महंत अवैद्यनाथ बनाए गए थे, जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के गुरु रहे। उन्नीस सौ नवासी की बात किया जाए तो महंत रामचंद्र दास परमहंस को राम जन्मभूमि न्यास का पहला अध्यक्ष चुना गया। इसके बाद ही मंदिर आंदोलन को नई दिशा दी गई। तो आज जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का अयोध्या दौरा खास इसके मायने हैं, जहां इसकी समीक्षा बैठक की जा रही है कि आखिरकार निर्माण की गति किस तेज़ी से चल रहा है। साथ ही साथ जो समय रखा गया है।
जनवरी तक जो है इसका उद्घाटन करने का, तो उसकी कार्य को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद उन्होंने जो है निरीक्षण किया। तो ये मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का दौरा इस लिहाज से काफ़ी अहम माना जा रहा है।